नमस्कार दोस्तों गुरुकोल अकेडमी में आप से का स्वागत हैं दोस्तों आज हम रेलेवे एंटीपी से और गुरूपडी वालों के लिए स्पेशल प्रैक्टिस टेस्ट नमबर तीन लेके आ गई हैं फ्रेंस याद खना इस टेस्ट में आपको जीके के टोप 50 क्यूशन मिलेंगे जिनको रेलवे एकजांस में बार-बार पूछता है अगर आप लोग अपने एकजांस की तियार को सच्चे मंशी और सीरिस होकर आगे बढ़ा रहे हैं तो आप लोग यहां से 50 में से 40 कोशन सही करके दिखाए तब ही हम आनेगे कि आप लोग सच्चे मंशी और सी को चले जाएं और रहें अगर आपको वीडियो अच्चे लेगा तो लाइक करें अपने फ्रेंज की पास शेर करें और या दखना एक को अंसर देने के लिए आपको 5 सेकिंड का वक्त मिलेगा उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे और पेडियास के लिए आप लोग किस तिथी को मनाया जाता है बताएंगे जल्दी सक मनाया जाता है विसो डाक दिवस जल्दी से आप लोग आंशर देंगे जी बहुत शित यार यह बहुत सा रिस्पोंश रहता है पांच सेकेंड का आपको वक्त मिल रहा है बताएंगे जल्दी से विसो डाक दिवस मनाया जा कब हुई बदाएंगे जिल्द से आपलों फ्रापड कब हुई थी पिन कोड प्रणाले के शुरुवात तो यह हुई थी 1972 में हुई थी पिन कोड प्रणाले के शुरुवात भी रहेगा रेडाउंसर निसु बहत्तर नेक्स्ट है मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला अंतरिक स यान पाथ फाइंडर कौन से पाथ फाइंडर है मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला अंतरिक सियान यह होगा रेडाउंसर पाथ फाइंडर देखिए नेक्स्ट एक बैरल कितने गैलन के ब्राबर होता है एक बैरल कितने गैलन के ब्राबर होता है तो यह होता है 31.5 गैलन के 31.5 Galon के बराबर होता है, एक barrel, See हो जाएगा जरेटांशर, आगी चलिए आज देखियो, Mother Teresa को भारततन से समायद का गया था, बताइगा जलिसी, Mother Teresa को भारततन से समायद का गया था, किया गया था, 1998 में का गया था, भी रहेगा जरेटांशर, सरहदी गांदी करूप में कौन विख्यात हैं सरहदी गांदी करूप में कौन विख्यात हैं बताएंगे जली से सरहदी गांदी करूप में विख्यात हैं खान अब्दुल गौफार खान खान अब्दुल गौफार खान सरहदी गांदी के रूप में विख्यात हैं सी होगा रैडांशर देखे नेक्ष्ट है History of Hindu science के लेक़ कोन है History of Hindu science के लेक़ कोन है तो ये मेगनाद साहा है सी हो जाएगा रैडांशर मेगनाद साहा आगे है चीन की दिवार के लंबाई कितनी है बनाएंगे जली से कितनी है चीन की दिवार के लंबाई तो फ्रेंसी पंद्रसो मील है चीन की दिवार के लंबाई कितनी है पंद्रसो मील सीरह गार आई डाउन से पंद्रसो मील ठीक है आगी चलेगा देखिए स्पेन के संसद को किस नाम से जानती हैं बहुत बार करवाते हैं करण फिरेंस में कुछ ना आता तबी हम लगबग देसों कि जो संसद है, PM है रश्रपमति सभगे के नाम हम बताते हैं तो इस कुछिन में Friends कोई Mistake ना हूऊ स्पेन के संसद को किस नाम से जानते हैं तो फ्रेंस कोर्टिस कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं कोर्टिस कहते हैं स्पेन के संसद को ए रहेगा रिटांशर विफोर विक्ट्री किसका विख्यात नारा है तो यह विस्टन चर्चिल का है तो D रहेगा right answer चर्चिल का है V for victory विख्यात नार ठीक है D रहेगा right answer देखिए next है कोटा नगर किसी नदी की किनार इस्तित है बताएंगे जल्ली से कोटा नगर किसी नदी की किनार इस्तित है तो यह है चंबल नदी की किनारे पर कोटा नगर चंबल नदी के किनारे पर है तो यहां अंशर बन जाएगा हमारा ओफ्स नमबर बी ठीक है आगे चलेगा देखिए लिस्बन नगर किस नदी के किनारे बशा है लिस्बन नगर किस नदी के किनारे बशा है तो लिस्बन नगर बशा है टैग नदी के किनारे पर सी रहेगा रेट आउसर टैग नदी नेक्स्ट है भारत में परथम डाक टिकट कब जारे की गए थे भारत में परथम डाक टिकट कब जारे की आगया यह फ्रेंज 18-52 में तो भी रहेगा रिरानचर 18-52 नेक्स्ट है बॉन किस नदी के किनारे बशा है तो यह बशा है राई नदी के किनारे पर तो यह रहेगा राई नदी आगे बढ़ेगा देखे एक मील लगब कितने किलोमेटर के बराबर होता है यह होता है 1.6 किलोमेटर के देखिए नेक्स्ट, सोर मंडल में सबसे कम घंतव वाला गरह कोंचा है, तो फ्रेंसिस सनी है, डी हो जाएगा रेडांस सनी, देखिए नेक्स्ट, अंतरश्ची नियाले की नय दिसु का कारिकाल कितने वर्षों का होता है, कितने वर्षों का होता है, नो वर्ष का होता है, अ तो थि रहेगा Serneg no-waters Nine years देखिग नेश्ट चितरणजन लोको मोटु व्रकस की स्तापना कब हुए थी किस वर्स में बताएंगे जली से चितरणजन लोको मोटु व्रक्स की स्तापना ये हुए थी 1950 में 1950 में हुए थी पी रहेगा जरेट आंशें नेक्स्ट है भारत में नागरीक उढ़ियन का प्रार्म कब वह भार्त में नागरीक उढ़ियन का प्रार्म कब हुआ तो यह हु था 1877 में तो शीर है आह ऋसर 1877 ठैक कि नेक्स्ट V.S.L. की स्थापना कब हुई थी विदेश संचार निगम लिमिटेड की स्थापना किस वर्स हुई थी 1986 में हुई थी रहेगा रेटांशिया 1986 अगला कुछने कि भारत का पर्थम टेली विजन केंदर के स्थापना कहां हुई थी कहां हुई थी दिल्ली में हुई थी भारत के पर्थम टेली विजन के इंदर के स्थापना ए रहेगा जरेट आंश्यर नेश कुछ लेखे चले वी सो में उन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कोन सा है बताएंगे जल्ली से अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ने किया है सबी लोफ राफट वीडियो को अपने फ्रेंस के पाफ शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहां आएं और अपने एक्जाम के त्यारी को अच्छे से आगे बढ़ाएं कि उसनमें यहां दिया कि वीजो में उनका सबसे बड़ा उत्पादक देश कोन है तो फ्रेंस से उस्टेलिया है सी हो जाएगा र यहां पे चीन आँसर बन जाएगा तो विरहगा रैडरांशर चीननें с지 करें कि सेोकथ राष्टर संग के घंजड़ाऊक् पत्र पर कितने देसों ने स्ताक्षर किया है कितने देसों ने स्ताक्षर किया था 51 देसों के ST dot क्या पर से उसच्चत राषटर संक के घंजड़ा पत्र पर तो एरहगार एड आंसर एक याववन फिफ्टी ववन नेक्स्ट है स्युक्त राश्ट संकी महासबा की बैठक साल में कितनी बार होती है कितनी बार बैठक होती है साल में एक बार बैठक होती है एरहगार एड आंसर एक बार अगला कोशन है मुस्लिम लिखके प्रत देखेंगे जल्ली से तीन बार अमेरिका के राष्ट्रपती बनने वाले पहले व्यक्ति कुन हैं तो इस से रुजुवेल्ट फ्रेंकलीन है कौन रुजुवेल्ट रुजुवेल्ट फ्रेंकलीन भी रहेगा राइट आंशर देखिए नेक्स्ट वी सो में सबस्य दिक गन्ना पैदा करने वाला देश कौन सा है सबस्य दिक गन्ना पैदा करने वाला देश कौन सा है बताएंगे जल् पूरे विशो में सबसे अधिक गन्ना पैदा करने वाला देश से ब्राजील ए रहेगा बिल्कुल राइड आनिश्वर ब्राजील में होता सबसे जादा गन्ना ठीक है या दखना आप लोग भारत अपना भारत दूसरे स्थान पर है पहले पर ब्राजील है दूसरे पर अपन से कहा जाता है कि सब वर्ष को कहा जाता है तो यह कहा जाता है 1921 को 1921 को जन्सिंग्या वर्धी के द्रश्टी से महान विभाजक वर्ष कहते हैं यह रहेगा ज्रेट आंश्यर आगे देखीगा सोतंतरता के बाद पहले जंगर्णा में भारत की कुल जन्सिंग्या कितनी थी कितनी थी 36.1 क्रोड 36.1 क्रोड शी रहेगा रपाइड आनशे देखिए next इलाएची भारत की किस राज़े में सब शिदिक होती है तो यह होती केरल में केरल में इलाएची सबसे ज़ादा होती है सी रहेगा रपाइड आनशे केरल ठीक है अगला कुछ ने नाम दफ़ा वन्य जीव अभ्यार ने भारत के किस राज्य मिशते थे सबी लोग आंशर देंगे जली से मोशिवे कुछ ने बहुत बार एक्जाम में आता है नाम दफ़ा वन्य जीव अभ्यार ने भारत के किस राज्य मिशते थे तो यह अरुनाचल प्रदेश में यह रहेगा राइड आंशर अरुनाचल प्रदेश देखे नेक्स्ट भारत का मैं क्या वेली किसको कहा जाता है जल्ली से आंशर देंगे जाप लोग भारत का मैं क्या वेली किसको कहा जाता है चानक्य को कहते हैं भारत का मैं क्या वेली भी राइडाँसर चानक की है ठीक है देखिए नेक्स्ट मुखवरात किस देश की गुप्चर संस्ता है बताएंगे जल्ली से किस देश की है तो मिसर की मिसर की है ए रहेगार इस मिसर यादखना मुखबरात मिस्र की गुपचर संस्ता है ए हो जाएगा ज्रेटांशर देखिए नेक्स्ट है इरान देश का पुराना नाम क्या है बताएंगे जल्दी से आप लोग बहुत से तयारी है इरान देश का पुराना नाम क्या है ये फ्रेंस परसिया है डी हो जाएगा रेट आंसर परस्या इरान दीस का पुराना नाम परस्या है डी रहेगा जरेट आंसर नेक्स्ट है वी सो मदो में दिवसी किस तिथी को मनाया जाता है बनाएंगे जलिस वी सो मदो में दिवसी किस तिथी को मनाया जाता है तो फ्रेंस यह मनाया जाता है 14 है नुवंबर को वी सो मधो में दिवस मनाया जाता है 14 है नुवंबर को भी रहेगा राइड आंसर 14 है नुवंबर देखिए नेक्स्ट किरकेट का मूल नाम क्या है किरकेट का मूल नाम क्या है बनाएंगे जलिस क्या है किरकेट का मूल नाम कल इरहेगा राइडांशर कलब बोल है किरकेट का मूल नाम इरहेगा ज्रेडांशर नेक्स्ट है दलहनों का राजा किसे कहा जाता है बलाएंगे जल्ली से आप लोग दलहनों का राजा किसको कहा जाता है तो फ्रेंश से चना को कहते हैं दलहनों का राजा कहा जाता है चना को सी होगा राइडांशर देखिए नेक्ष्ट सुनहरी क्रांती का संबंद किस से है सुनहरी क्रांती का संबंद किस से है तो फ्रेंशी फल उत्पादन से है सुनहरी क्रांती का संबंद किस से है फल उत्पादन से है सुनहरी क्रांती का संबंद डी हो जाएगा राइडांशर फल उत्पादन देखिए नेक्स्ट है ओक्सिन हार्मोन की खोज 1880 में किस ने कि थी ये कि थी चार्च डार्वीन ने सी रहेगा राइड आंशर चार्च डार्वीन ठीक है देखिए नेक्स्ट दूमादार जल पर पात किस नदीप पर सित है बताएंगे जल्दे से मोश हुए कु फ्रेंस यहां दिया हुआ है कि धुमादार धुमादार जल पर पात किस नदीप रहे तो ये नर्मदा पर ये रहेगा राइड आंशर नर्मदा पर फ्रेंस से एंपी में है ये भी आदख नगा है मध्य पर देश में ठीक है आगे चलेगा देखिए नेक्स्ट करक और मकरे किस महादेव से होकर गुजरती है तो फ्रेंस से गुजरती अफ्रेका महादेव से होकर डी हो जाएगा रेड आंशर अफ्रेका ठीक है नेक्स्ट लाड होर्डिंग पर बं फेकने वाला क्रांतिकारी को था रास बिहारी बोश रास बिहारी बोश भी रहेगा रेड आंशर नेक्स्ट है भारत में पहली बार राष्ट्री आपात किस वर्स गोशित किया गया था तो फ्रेंस यह किया गया था 1962 में 1962 में किया गया था भारत में पहली बार राष्ट्री आपात गोशित तो फ्रेंस सी रहेगा राइट आंसर उसके बाद 1972 में फिर 1975 में अब तक तीन बार राश्ट्री आपात घोसित हो चुका है भारत में 1962 और 72 में आंत्रिक बाहि आकरमन की कारण ठीक है और 1975 में आंत्रिक ऐसांती के कारण लाग हुआ था राश्ट्री आपात चलिगा फिर नेश्ट कुशिन देखे भारत का सबसे बड़ा नोशेना हवाई अड़ा सी बर्ड किस राजे में स्थित है किस राजे में है तो ये करनाटक में है भी रहेगा रहेगा राश्ट्र करनाटक कच के रण में गिरने वाली एक मात्र नदी कौनशी है तो ये लोनी है ये रहेगा राश्ट्र लोई नदी ठीक है नेश्ट है महभारत का फार्से में अनुवाद के सासक के काल में हुआ तो ये हुआ था अकबर के काल में महभारत का फार्से में अनुवाद हुआ था अकबर के काल में दी रहेगा राश्ट्र अकबर आगे बड़े का देखे भारत में कागज का आगमन की सदी में हुआ भारत में कागज का आगमन की सदी में हुआ तेरह में सदी में हुआ था जी भारत में कागज का आगमन सी र मनाया जाता है जल्ले से आंसर देंगे आप लोग बहुत अश्य आरी आपकी बहुत अशर इस पूंश जल्ले से आप लोग आंसर देंगे कुशन में दिया है किसान दिवस मनाया जाता है तेसी दिसंबर को मनाया जाता है किसान दिवस डी होगा रैड आंसर नेक्स्ट दिवस मनाया जाता है 30 जनवरी को तो भी होगा राइड आंशर यहां पर 30 जनवरी तो फ्रेंस यह थी आज के हमारी कोशन्स जो अभी कंप्रिट हो गई हैं अगर कोई डाउट सेर किजिगा सबी की डाउट अगली क्लास में क्लिर के जाएंगे जो लोग पहली बार यहां और अपने एक्जाम के त्यारी को अच्छे से आगे बढ़ा लें तो चलिएगा मिलते हैं अगली क्लास में तब तक के लिए गुड़ बाई जय हिंद जय भारत वंदे मात्रम